दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मुंबई इंडियंस और कोलकाता नाइट राइडर्स के बीच में जो नेक्स्ट आईपीएल का मैच खेला जाएगा, तो इस मैच को हम फुली कवर करने वाले हैं और देखने वाले हैं क्या हमारी फ़ैन टू प्ले की टीम बनेगी, क्या प्लेयर्स के स्टैट्स हैं, सूर्य कुमार यादव अवेलेबल हैं तो इनके क्या स्टैट है, ये जानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि टॉप ऑर्डर के प्लेयर हैं, टीम में लेना पड़ेगा। सो उन प्लेयर्स के बारे में भी बताऊँगा जिनका इंक्लूजन इस मैच में हो सकता है। पैट कमिंस की न्यूज़ भी आपको I think मिल गई होगी जो KKR से जुड़ चुके हैं। तो वीडियो को हम पूरा देख लें और पूरा हम यहाँ पे स्टैट बेसिस देखेंगे वीडियो को, तो अगर आप वीडियो को कंप्लीट वॉच करेंगे तो आपके लिए बेटर होने वाला है। सो गाइस, ये है फोर्टीन्थ मैच कोलकाता नाइट राइडर्स और मुंबई इंडियंस के बीच में, जो कि खेला जाएगा पुणे में। और अगर हम बात करें पिच रिपोर्ट की तो बैटिंग के लिए ठीक ठाक वेन्यू माना जाता है। ओवरऑल बैटर्स को यहाँ पे काफ़ी मदद देखी गई है। साथ ही साथ बॉलर्स में अगर हम देखें तो पेसर्स स्पिनर्स दोनों के लिए कुछ ना कुछ यहाँ पे है, बट बैट्समैन यहाँ पे काफ़ी इंजॉय करते हैं बैटिंग करते टाइम। इसके बाद हम बात करते हैं फैंटेसी टिप्स की, तो देखिए इस दौरे पर यानी कि आईपीएल में अभी तक जितने मैचेस खेले इन टीमों ने, उसमें प्लेयर्स का कुछ परफॉर्मेंस निकल के आया है, जिसको अगर आप देखेंगे तो एक काफ़ी बढ़िया टीम फैंटेसी की बना पाएंगे। अगर हम बात करें रिसेंट परफॉर्मेंसेस की तो यहाँ पे देख सकते हैं सौ परसेंट ड्रीम टीम का हिस्सा रोहित शर्मा रहे, सौ परसेंट तिलक वर्मा रहे, यानी तिलक वर्मा रोहित शर्मा ने काफ़ी बढ़िया टीम के लिए प्रदर्शन किया और साथ ही साथ ईशान किशन ने भी काफ़ी बढ़िया टीम के लिए प्रदर्शन किया है। देख सकते हैं पर मैच फैंटेसी पॉइंट भी इन प्लेयर्स के काफ़ी ज़्यादा हैं, जैसे तिलक वर्मा हो गए, ईशान किशन हो गए और रोहित शर्मा हो गए। इसके अलावा अगर हम अपोजिशन टीम से बात करें तो वहाँ से कोई ज़्यादा इंपैक्टफुल परफॉर्मेंसेज नहीं आए। श्रेयस अय्यर इस बार थोड़े से फ्लॉप समझ में आ रहे हैं और अजिंक्य रहाणे भी उतना अच्छा नहीं कर रहे, बट फिर भी श्रेयस अय्यर काफ़ी टैलेंटेड प्लेयर हैं, ये साल उनका काफ़ी अच्छा रहा है तो आप उनको अंडरएस्टीमेट नहीं कर सकते। बाकी ऑलराउंडर सेक्शन में पोलार्ड ने पिछले मैच में बॉलिंग कराई थी और उनके भी काफ़ी पॉइंट्स फैंटेसी में इंक्रीज हुए। रसल ने भी एक काफ़ी बढ़िया मैच खेला था तीन में से, तो इनका भी परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया रहा। नारायण का भी परफॉर्मेंस बढ़िया रहा टीम के लिए। इसके बाद हम बॉलर्स में बात करें तो थम्पी की पिछले मैच में काफ़ी पिटाई हुई थी इनकी टीम से, जिसके बाद इनको बॉलिंग करने को मिली नहीं थी। मुरुगन अश्विन ठीक ठाक बॉलिंग कर रहे हैं, उमेश यादव तो अपने कैरियर का सबसे बढ़िया परफॉर्मेंस दे रहे हैं और टिम साउदी ने भी लास्ट दो मैचेस में काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस दी। यहाँ से उमेश यादव, टिम साउदी काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे और पैट कमिंस भी टीम में जुड़ चुके हैं, तो पैट कमिंस को I think Tim Southee के साथ डेथ में गेंदबाजी करनी चाहिए। आगे हम उस चीज़ को और डिस्कस कर लेंगे डिटेल में। आगे हम चलते हैं और बात करते हैं टीम हिस्ट्री की, तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि जो मुंबई इंडियंस की टीम है उसका विनिंग परसेंटेज 57% होता है और जो कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम है उसका विनिंग परसेंटेज 50% होता है। ओवरऑल अगर हम बात करें जब से आईपीएल शुरू हुआ, ये टीमें दोनों दोनों टीमें जो है दो दो सौ मैचेस से ऊपर खेल चुकी है और इनका विनिंग परसेंटेज आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके बाद हम आगे चलते हैं और बात करते हैं प्लेयर बैटल की, तो कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर बैटल्स आपको देखने को मिलेंगे, जैसे कि रोहित शर्मा वर्सेस सुनील नारायण। यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि सुनील नारायण ने 135 बॉलों में आठ बार रोहित शर्मा की विकेट निकाली है और 141 रन ही बनाने दिए। इसके अलावा आंद्रे रसल ने पोलार्ड के देखिए पांच बार विकेट निकाले हुए और रन्स हालांकि काफ़ी इन्होंने पिटवाए हैं। सुनील नारायण ने पोलार्ड के खिलाफ रन्स काफ़ी कम दिए और चार बार विकेटें निकाली हैं और इसके अलावा उमेश यादव ने रोहित शर्मा की चार बार विकेट निकाली बट रन्स काफ़ी खर्चे हैं। इसके बाद पैट कमिंस और पोलार्ड का भी एक प्लेयर बैटल आपको देखने को मिलेगा। रसल और फेबियन एलन का भी एक प्लेयर बैटल आपको देखने को मिलेगा।
बाकी प्लेयर्स का भी प्लेयर बैटल आप यहाँ पे देख सकते हैं, चाहे तो एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये भी आपको काफ़ी मदद करेगा। इस मैच में सूर्य कुमार यादव खेलेंगे और, और पैट कमिंस भी खेलेंगे, तो उनका भी आप एक सबसे नीचे स्टैट देख सकते हैं। उन्नीस गेंदों में सत्रह गेंदों में उन्नीस रन बनाए हैं सूर्य कुमार यादव ने पैट कमिंस के खिलाफ, और पैट कमिंस ने एक बार सूर्य कुमार यादव की विकेट ली हुई है। तो इन स्टैट्स को देख लीजिए, चाहे तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आगे हम चलते हैं और बात करते हैं कोलकाता के बैट्समैन और मुंबई के बॉलर्स की, जिसमें आपको देखने को मिलेगा कि बुमराह रसल की काफ़ी टाइम विकेट लेके जा चुके हैं। यहाँ पे आपको ये चीज़ नोटिस हो जाएगी। तीन बार विकेट निकाला है जसप्रीत बुमराह ने आंद्रे रसल का और 39 बॉल्स में 51 रन्स दिए। इसके अलावा उनादकट ने नारायण का तीन बार विकेट निकाला है, पोलार्ड की काफ़ी पिटाई करी है रसल ने, और इसके अलावा यहाँ पे टिमल मिल्स ने की भी काफ़ी पिटाई करी है सैम बिलिंग्स ने, जो कि इस मैच में शायद नहीं खेलेंगे क्योंकि ओवरसीज़ का कोटा खत्म हो जाएगा, चार ही ओवरसीज़ खिला सकते तो पैट कमिंस आएंगे तो सैम बिलिंग्स को जाना पड़ेगा, शेल्डन जैक्सन आ जाएंगे। ठीक है, बाकी आप देखिए स्टैट तो देख ही लीजिए, श्रेयस अय्यर के खिलाफ आप देख सकते हैं बुमराह का परफॉर्मेंस इतना अच्छा नहीं रहता, तो ये स्टैट आपको मदद करेंगे मेन मैच में। आगे हम बात करते हैं वेन्यू स्टैट्स की, तो इस वेन्यू पे इंटरनेशनल लेवल पे कितने मैचेस खेले गए, तीन मैचेस खेले गए, जिसमें से दो बैटिंग सेकंड टीम ने जीते और एवरेज स्कोरिंग इंटरनेशनल में 153 की देखी गई। हाईएस्ट स्कोर 201 का देखा गया और लोएस्ट स्कोर 101 का देखा गया। इसके अलावा मोस्ट ऑफ द टाइम आप देखिए स्कोरिंग तीन ही मैच हुए तो ज़्यादा आप स्कोरिंग पैटर्न बता नहीं पाएंगे। सो हम डोमेस्टिक मैच को देख लेते हैं, डोमेस्टिक मैच से अच्छा समझ में आएगा। डोमेस्टिक मैच में चालीस मैच हुए, बीस बैटिंग फर्स्ट ने जीते और तकरीबन यहाँ पे बीस ही बैटिंग सेकंड ने जीते हैं। एवरेज स्कोरिंग वन फिफ्टी नाइन की बनी है। चेन्नई सुपर किंग्स का दो सौ ग्यारह यहाँ पे हाईएस्ट स्कोर है और मैक्सिमम टाइम यहाँ पे स्कोरिंग 150 से 169 देखी गई है। उसके बाद 170 से 189, फिर 150 के बिलो और 190 के अब थोड़ा सा कम ही यहाँ पे जाता है। हालांकि अभी रिसेंट फॉर्म के हिसाब से काफ़ी बढ़िया बैटिंग वेन्यू समझ में आ रहा है। इसके बाद हम बात करते हैं लास्ट कुछ मैचेस की जो इस वेन्यू पे खेले गए। तो देखिए इस साल ही दो मैचेस खेले जा चुके हैं। Last match Gujarat Titans Delhi Capitals का था, जो कि एक ठीक ठाक हाई स्कोरिंग मैच था, और उसके पहले तो काफ़ी हाई स्कोरिंग मैच था राजस्थान रॉयल्स और सनराइज हैदराबाद का। तो इस साल के दोनों ही मैचेस काफ़ी हाई स्कोरिंग देखने को मिले हैं। पहला मैच दो सौ गया, दूसरा मैच एक सौ सत्तर गया। तो इसी हिसाब से आप फिर एक्सपेक्टेशन कर सकते हैं वन सेवेंटी के आसपास की। हालांकि इससे पहले मैचेस यहाँ पे दो हज़ार अठारह में खेले गए थे, तब भी अगर आप स्कोरिंग देखें तो ठीक ठाक बन जाती थी, वन फिफ्टी वन सिक्सटी एक नॉर्मल स्कोर यहाँ पे वैसे भी चलता है। आगे हम बात कर लेते हैं इसके top five highest score, top five successfully chased scores की। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कौन सी टीमों ने कितना कितना यहाँ पे स्कोर बनाया है पास्ट में या रिसेंट टाइम में कितना स्कोर बनाया है और रिसेंट टाइम में या पास्ट में क्या क्या चेजिंग करी है, वो सब आपके सामने है। इसके बाद हम बात करते हैं पॉइंट्स टेबल की, तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि क्या ने अपने तीन मैचेस खेले और तीन में से दो मैचेस को जीता है। वहीं हम बात करें मुंबई इंडियंस की, तो दोनों मैचेस जो है मुंबई इंडियंस हारी है। हेड टू हेड स्टैट्स की बात करें तो देखिए आप आपस में उनतीस मुकाबले के के आर एम आई ने खेले हैं, बाईस मुंबई जीती और सात कोलकाता जीती है। बैटिंग फर्स्ट करते हुए एम आई ने ज़्यादा मैचेस जीते हैं और बैटिंग सेकंड करते हुए भी एम आई ने ज़्यादा मैचेस जीते हैं। ओवरऑल एम आई की टीम थोड़े ज़्यादा मैचेस विन करी है के के आर से, बट इस साल के के आर भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग समझ में आ रही है। आखिरी पाँच हेड टू हेड मुकाबलों में हालांकि पाँच में से चार मैचेस मुंबई इंडियंस ने जीते, ये आप यहाँ पे देख सकते हैं, चाहे तो एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
आगे हम चलते हैं और बात करते हैं रिसेंट फॉर्म की। तो यहाँ पे आपको देखिए, देखने को मिलेगा आखिरी पाँच आईपीएल मैचेस में मुंबई इंडियंस ने दो मैचेस जीते और आखिरी पाँच आईपीएल मैचेस में केकेआर ने तीन मैचेस जीते हैं। यानी कि आखिरी मैचेस, यानी कि इस साल के दो तीन मैच जो खेले और पिछले साल के कुछ मैचेस अगर हम काउंट करें तो इस टाइप से आपको देखने को मिलेगा केकेआर ज़्यादा मैचेस जीती है रिसेंट टाइम में। यहाँ पे आप देख सकते हैं किस डेट को कौन सा मैच हुआ था, किस टीम के खिलाफ इन्होंने परफॉर्मेंस किया था, सब कुछ यहाँ पे मैंशनड है। इसके बाद हम आगे चलते हैं और बात करते हैं आखिरी पाँच हेड टू हेड मैचेस की, जिसमें आपको देखने को मिलेगा कि इन दोनों टीमों के बीच में लास्ट मैचेस जो थे वो 2021 में हुए और दो मैचेस में से एक केकेआर जीती थी पिछले साल और एक एमआई जीती थी। दोनों टीमों ने अच्छा परफॉर्मेंस दिया था और 2020 में अगर हम देखें तो दोनों मैचेस एमआई ने जीते थे। 2019 में भी मैच एमआई ने जीता था, ज़्यादातर मैचेस एमआई जीती हुई है। इसके बाद हम आगे चलते हैं और बात करते हैं यहाँ पे मुंबई इंडियंस की प्लेइंग इलेवन की, क्या प्लेइंग इलेवन मुंबई इंडियंस खिला सकती है। तो गाइज़ आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा रोहित शर्मा यहाँ पे ईशान किशन के साथ ओपन करेंगे, जिसमें आप देख सकते हैं Ishan Kishan wicket keeper batter भी हैं और पिछले दो मैचेस से स्कोरिंग काफ़ी हाई भी करी है, यानी कप्तानी वाइस कप्तानी की काफ़ी बढ़िया पिक होंगे। रोहित शर्मा की वही हम बात करें तो पिछले दो मैचेस में एक मैच में चले हैं, दूसरे में फ्लॉप हुए। हालांकि अगर आप हेड टू हेड स्टेट देखें तो रोहित शर्मा का हेड टू हेड ज़्यादा बेटर है अपोजिशन टीम के खिलाफ, thirty three, forty three, forty five, ये इनके पिछले तीन मैच के स्कोर हैं अपोजिशन टीम KKR के खिलाफ। वहीं ईशान किशन का परफॉर्मेंस केकेआर के खिलाफ उतना अच्छा नहीं देखा गया, बट रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छा है। इस मैच में देखिए सूर्य कुमार यादव खेलेंगे तो इनका परफॉर्मेंस भी देख लेते हैं। रिसेंटली देखा गया है लगभग हर दूसरे मैच में एक अच्छा परफॉर्मेंस सूर्य कुमार यादव की तरफ से, प्लस अपोजिशन टीम के खिलाफ लास्ट चार मैचेस में दो बार अच्छा परफॉर्मेंस किया है। तो सूर्य कुमार यादव भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, टॉप ऑर्डर के बैट्समैन हैं, एमआई के बैट्समैन है, तो इनको आप ड्रॉप नहीं कर सकते। नंबर चार पे आपको देखेंगे तिलक वर्मा। तिलक वर्मा की अगर हम बात करें तो उनतीस का इनका एवरेज है। लास्ट दो मैचेस से बहुत शानदार खेले हैं, लास्ट मैच में सिक्सटी वन, उसके पहले ट्वेंटी टू लगाया और उसके पहले भी डोमेस्टिक्स वगैरह में काफ़ी अच्छा करके आए हैं, तो काफ़ी टैलेंटेड प्लेयर हैं, तभी एमआई ने इनको प्लेइंग इलेवन में भी रखा है और इन्होंने उस चीज़ को जस्टिफाई भी करा है, इसलिए ये इंपॉर्टेंट होंगे। लास्ट मैच में कैरन पोलार्ड ने भी कुछ ओवर्स करा दी थी क्योंकि बेसिल थम्पी जो थे इनकी टीम से वो काफ़ी कॉस्टली साबित हुए थे, तो इस मैच में बहुत हद तक चांसेस है कि पोलार्ड फिर से बॉलिंग करेंगे और बैटिंग में भी ये अच्छा जो है टीम की मदद कर सकते हैं। हालांकि फुली फिट ये नहीं है, जिस आपकी इनकी बैटिंग चल रही है अभी रिसेंट टाइम में, वो फिटनेस के इशू की वजह से थोड़ा कम स्कोरिंग आपको देखने को मिलेगी, वरना ये ऐसे प्लेयर नहीं है कि इतना कम स्कोर करें। देख सकते हैं आखिरी कुछ मैचेस में पोलार्ड का परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं रहा जितना हम इनको पहले जानते थे, तो कहीं ना कहीं पोलार्ड थोड़े से आउट ऑफ टच दिख रहे हैं। फिर आते हैं Tim David, right arm medium और राइट हैंडेड बैट्समैन। ये आ, मैं आपको बता दूं स्पिन बॉलिंग भी कर लेते हैं। रिसेंट फॉर्म अगर आप इनका देखें तो तैंतीस का एवरेज है। एमआई ने इनको पिक करा बट इनका ठीक से यूज़ नहीं कर पा रही, काफ़ी डाउन बैटिंग करने भेजती है। और आप देख रहे हैं एमआई की टीम से टॉप थ्री या टॉप फोर में कम से कम दो तीन प्लेयर तो परफॉर्म कर ही देते, तो बहुत लेस चांस होता है टिम डेविड के पास बैटिंग करने का, अनटिल और अनलेस टिम डेविड को नंबर चार पे टीम प्रमोट करे। I think वो पोजीशन उनके लिए ज़्यादा बेटर है, बट उस पर भी देखिए तिलक वर्मा अच्छा कर रहे हैं तो फिर बैटिंग आने का चांस टिम डेविड का भी कम है। वो तो उसी केस में हो सकता है, मान लीजिए किसी दिन रोहित शर्मा, ईशान किशन, सूर्या तीनों के तीन जल्दी आउट हो जाएं तो उस केस में टिम डेविड को प्रमोशन मिल सकता है और बैटिंग में अच्छा कर सकते हैं टिम डेविड। इसके बाद डैनियल सैम्स हैं जो लगभग तीन से चार ओवर बॉलिंग करेंगे, बट बॉलिंग में इनका फॉर्म उतना अच्छा चल नहीं रहा है। अगर हम देखें बात करें तो पिछले चार छः मैच इनके टी ट्वेंटीज़ में अच्छे गए नहीं हैं और देखिए विकेटलेस भी काफ़ी गए हैं। इसके बाद हम आगे बात कर लेते हैं मुरुगन अश्विन की, जसप्रीत बुमराह, टिमल मिल्स और बेसिल थम्पी की, जिसमें बेसिल थम्पी थोड़े से एमेच्योर प्लेयर हैं और अगर आप बात करें बाकी प्लेयर्स के मुकाबले तो इनके पास थोड़ा सा एक्सपीरियंस कम भी है, ठीक है, इस लेवल का। तो यहाँ पे आपको टिमल मिल्स, जसप्रीत बुमराह तो टीम में लेनी ही है जो कि डेथ में टीम के लिए गेंदबाजी करते हैं और इसके अलावा मुरुगन अश्विन स्पिन बॉलिंग में काफ़ी अच्छा कर रहे हैं। अगर सेकंड बॉलिंग होगी तो मुरुगन अश्विन इंपॉर्टेंट होंगे, फर्स्ट बॉलिंग के केस में ये उतने इंपॉर्टेंट नहीं होते हैं। अगर हम बेंच स्ट्रेंथ की बात करें तो एम आई की बेंच स्ट्रेंथ आप यहाँ पे देख सकते हैं, यानी वो प्लेयर जिनको प्लेइंग इलेवन में जगह नहीं मिली या फिर मिलने के चांसेस कम हैं बट मिल सकती है, तो ये वो प्लेयर्स हैं जो इनके पास अवेलेबल हैं। इनके स्टैट्स देख लीजिए, जैसे कि जयदेव उनादकट है, मयंक मार्कंडे है, ये सब इनके जो स्टैट में अवेलेबल है। ये देख सकते हैं इनकी बेंच स्ट्रेंथ में ये प्लेयर्स अवेलेबल है, इनके स्क्रीनशॉट ले लीजिए। बाई चांस अगर इनमें से कोई प्लेयर लाइनअप में खेलता दिख जाता है, किसी को टीम मौका देती है, तो कम से कम आपके पास स्टैट तो उसका होना ही चाहिए। आगे हम बात करते हैं अपोजिशन टीम की प्लेइंग इलेवन यानी कि KKR की प्लेइंग इलेवन की, जिसमें आपको वेंकटेश अय्यर ओपन करते हुए देखेंगे अजिंक्य रहाणे के साथ। सो गाइस यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि वेंकटेश अय्यर पिछले दो मैचेस से अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर रहे हैं, पिछले दो तीन मैच इनके थोड़े से ख़राब गए हैं। एक अपोजिशन टीम के खिलाफ रिकॉर्ड हालांकि इनका अच्छा है। वहीं हम बात करें अजिंक्य रहाणे की तो परफॉर्मेंस वाइज तो इनका भी परफॉर्मेंस अच्छा नहीं आया। फर्स्ट फर्स्ट मैच में अच्छा किया था बट उसके बाद के दो मैच इनके भी थोड़े से ख़राब रहे हैं। अपोजिशन टीम के खिलाफ आखिरी तीन मैचेस में तीनों में ये फ्लॉप रहे, तो इनसे भी उतनी उम्मीद नहीं करी जा सकती। श्रेयस अय्यर है यहाँ पे एक बड़े प्लेयर जो बड़ा स्कोर कभी भी कर सकते हैं, तो इनको बिल्कुल इग्नोर मत कीजिएगा। इनका हेड टू हेड भी अपोजिशन टीम के खिलाफ ठीक ठाक है और रिसेंट टाइम में इस साल अगर हम देखें तो इन्होंने काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंसेस दिए हैं अक्रॉस ऑल फॉर्मेट्स, यानी हर फॉर्मेट में टेस्ट क्रिकेट खेले वहाँ परफॉर्म करके आए, ओडीआई खेले वहाँ परफॉर्म करके आए, टी ट्वेंटी खेले वहाँ परफॉर्म करके आए। ओवरऑल ये प्लेयर बहुत इंपॉर्टेंट है और इवन आप इसको ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं। इसके बाद आते हैं शेल्डन जैक्सन या नीतीश राणा, जिसकी टीम चाहे तो बैटिंग उसको दे दे। आ, मेरे हिसाब से नीतीश राणा पहले आएंगे क्योंकि ऊपर टॉप ऑर्डर में काफ़ी राइटर राइटी बैट्समैन है, तो नंबर चार पे राणा को आना चाहिए, उसके बाद पाँच या छः पे शेल्डन जैक्सन को आना चाहिए, ठीक है। राणा का परफॉर्मेंस देखेंगे तो अपोजिशन टीम के खिलाफ आखिरी तीन मैच में एक बार फिफ्टी लगाया हुआ है और कंसिस्टेंट तो ये भी उतने नहीं है। और शेल्डन जैक्सन भी मैं आपको बताऊं डोमेस्टिक में तो अच्छा कर रहे हैं बट इस लेवल पे आके ये भी परफॉर्मेंस नहीं कर पा रहे हैं। रसल इनके पास एक काफ़ी मजबूत प्लेयर है बट इनके बॉलिंग के चांसेस मैच में थोड़े से कम हो सकते हैं क्योंकि पैट कमिंस जो है वो टीम में एंट्री ले चुके हैं। पैट कमिंस आएंगे तो डेथ ओवर्स की जो स्लॉट है वो भी आंद्रे रसल की जो है वो ख़त्म हो जाएगी और हो सकता है शायद उनको मौका मिले डेथ ओवर में बॉलिंग करने का, बट वही है कि पैट कमिंस और टिम साउदी पहली प्रेफरेंस टीम के होंगे, तो हो सकता है रसल को ज़्यादा मौका डेथ में गेंदबाजी करने का ना मिले और मे बी पॉसिबल कि एक या दो ओवर ही रसल कराए क्योंकि इनके पास काफ़ी बॉलर्स अवेलेबल हैं। फिर आते हैं सुनील नारायण, यहाँ पे आप देख सकते हैं नारायण का फॉर्म बॉलिंग में ठीक ठाक फॉर्म से गुजर रहे हैं और कभी कभी बैटिंग में भी परफॉर्मेंस दे सकते हैं। यहाँ पे आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए सारे प्लेयर्स का, क्या पता आपके कुछ काम आ जाए लाइनअप के टाइम पे।
इसके बाद हम बात करते हैं पैट कमिंस की। सबसे पहले बात करते हैं जो टीम में इंक्लूड हो चुके हैं। और अगर हम बात करें पैट कमिंस की तो अपोजिशन टीम के खिलाफ रिकॉर्ड देख लीजिए, आखिरी तीन मैचेस में दो बार एक बार दो विकेटें निकाली हैं और रिसेंट फॉर्म भी इनका डिसेंट है। ये बैटिंग में भी कभी कभी मदद कर देते हैं और फर्स्ट बॉलिंग के केस में डेथ ओवर्स में काफ़ी अच्छा करते हैं। टीम साउदी से भी एक्सपेक्टेशन अच्छी रहेगी, लास्ट दो तीन मैच इनके बहुत अच्छे गए हैं और अपोजिशन टीम के खिलाफ रिकॉर्ड भी बहुत ज़्यादा सॉलिड है। उमेश यादव भी इस टाइम कैरियर के काफ़ी बढ़िया फॉर्म में है। आखिरी तीन मैचेस में आप देखिए टोटल आठ विकेट अभी तक टीम को निकाल के दे चुके हैं उमेश यादव और अपोजिशन टीम के खिलाफ आखिरी तीन मैच में दो बार परफॉर्मेंस अच्छी आई है। इसके बाद हम बात करते हैं वरुण चक्रवर्ती की। चालीस इनिंग में चालीस विकेटें निकाली हैं और प्रॉपर चार ओवर करते हैं, बहुत इकोनॉमिकल बॉलर माने जाते हैं। उतने विकेट टेकिंग तो नहीं होते बट फिर भी काफ़ी इकोनॉमिकल होते हैं, इसलिए टीम इनसे चार ओवर कंफर्म कराती है। जहाँ पे स्पिन को मदद मिलती है वहाँ पे ये विकेटें भी लेके जाते हैं और ये भी आपको बैटिंग बैकअप दे सकते हैं। अब बेंच स्ट्रेंथ में बात करें इस टीम की तो शिवम मावी, सैम बिलिंग्स, मोहम्मद नाबी वगैरह हैं और इसके अलावा बाकी प्लेयर्स की बात करें तो ये कुछ प्लेयर्स हैं जो इनकी बेंच स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। तो इन सब के आप स्टेट यहाँ पे देख लीजिए, क्या पता अगर इनमें से कोई प्लेयर खेल जाता है तो एटलीस्ट आपके पास स्टेट तो रहेगा। इसके बाद हम आगे चलते हैं और बात करते हैं डेथ ओवर्स की। तो केकेआर की तरफ से डेथ बॉलिंग में पैट कमिंस, टिम साउदी और आंद्रे रसल, ये तीन प्लस का यूज़ होगा। Mainly Pat Cummins proper death गेंदबाज हैं तो ये तो करेंगे करेंगे। टिम साउदी और रसल जो है इनको असिस्ट करेंगे। आप कह नहीं सकते साउदी को ज़्यादा ओवर्स मिलेंगे या रसल को मिलेंगे, बट पैट कमिंस के लगभग चार ओवर में, आखिरी के चार ओवर में दो ओवर तो फिक्स रहने वाले हैं, तो ये आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है। फिर साउदी रसल को अपने हिसाब से पिक कर लीजिए। एमआई की तरफ से बुमराह, टिमल्स, मिल्सी जो है वो डेथ में गेंदबाजी करते हैं और इन्हीं से एक्सपेक्टेशन रहेगी। इसके बाद हम आगे चलते हैं और बात करते हैं हमारी फैन टू प्ले टीम की। बट उससे पहले आपको बता दूं, अगर आपने हमें टेलीग्राम पे ज्वाइन नहीं करा तो ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए लिंक के थ्रू ज्वाइन करेंगे तो फेक चैनल से नहीं जुड़ेंगे, वरना काफ़ी फेक चैनल्स भी हमारे नाम पे चल रहे हैं। Fantasy Xpress ऑफिशियल ये हमारा यूज़र नेम है और बेस्ट तरीका ज्वाइन करने का यही है कि आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, जो लिंक दिया है टेलीग्राम पर वहाँ से ज्वाइन कर लीजिए, या फिर कॉमेंट सेक्शन में मेरा कॉमेंट सबसे ऊपर पिन है, उस कॉमेंट पर जाइए और उस पर क्लिक करके भी ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही साथ फैन टू प्ले की हमारी टीम देख लीजिए। फैन टू प्ले पे मैंने जो टीम बनाई उसमें कैप्टन रोहित शर्मा करे, वाइस कैप्टन ईशान किशन करे हैं, तिलक वर्मा लिए, सूर्य कुमार यादव, श्रेयस अय्यर लिए हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में आंद्रे रसल, सुनील नारायण लिए, बॉलिंग सेक्शन में Jasprit Bumrah, Tymal Mills, Pat Cummins और उमेश यादव को टीम में जगह दी है। कप्तान मैंने रोहित शर्मा बनाए क्योंकि हेड टू हेड इनका बहुत अच्छा है। वाइस कप्तान मैंने ईशान किशन बनाए, हालांकि ईशान किशन का रिसेंट फॉर्म ज़्यादा बेटर है, तो आप चाहें तो कैप्टनसी ईशान किशन को भी दे सकते हैं, वाइस कैप्टनसी रोहित शर्मा को भी दे सकते हैं। इसके अलावा जसप्रीत बुमराह फर्स्ट बॉलिंग के केस में काफ़ी बड़े ऑप्शन होंगे कप्तानी वाइस कप्तानी के। इवन फर्स्ट बॉलिंग के केस में तो पैट कमिंस भी काफ़ी अच्छे ऑप्शन होंगे कप्तानी वाइस कप्तानी के। और बैटिंग सेक्शन से श्रेयस अय्यर एक काफ़ी अच्छे पिक होंगे ग्रैंड लीग वगैरह जो लोग खेलते हैं उनके लिए, ठीक है। सो गाइस अब वीडियो को यहाँ पर करते हैं खत्म। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसको एक लाइक कर दीजिएगा और हाँ हमारे टेलीग्राम चैनल से ज़रूर जुड़ जाएगा, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए क्योंकि फाइनल अपडेट्स और टॉस की हो गई, लाइनअप हो गई, वो सब हम आपको अपने टेलीग्राम चैनल पर ही देते हैं। और इसके अलावा जिन लोगों ने फैन टू प्ले एप्लीकेशन पर रजिस्टर नहीं करा, Refer Code FX लगा के रजिस्टर कर लीजिए। यहाँ पे लीडर बोर्ड वगैरह चल रहे हैं जिसमें आपको कैश प्राइजेस भी मिल रहे हैं। इसके अलावा टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के फाइनल में जाने का आपको फ्री में मौका भी मिल रहा है। तो फैन टू प्ले एप्लीकेशन को अभी डाउनलोड करिए, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है और Refer Code FX है, जिससे आपको बोनस फ्री एंट्रीज और बाकी की गिव अवेज वगैरह मिलते रहेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।